acharyachatursenshastri द्वारा लिखी गई कहानी पाप, पत्नी के पति पर अंधे विश्वास और पति के मन में पत्नी की अल्हड़ सहेली के प्रति जागी आसक्ति की भावना को दर्शाती है। यह कहानी आचार्य चतुरसेन शास्त्री के अदल बदल संग्रह से ली गई है। आइए सुनते हैं इस कहानी को विस्तार से। दो स्त्रियाँ परस्पर बातें कर रही थी। संध्या हो रही थी। अंधकार कमरे में बढ़ रहा था, पर वे अपनी बातचीत में इतनी लीन थी कि उन्होंने इसकी तनिक भी परवाह न की। एक की अवस्था 26 वर्ष के लगभग थी और दूसरी की 15 वर्ष की। दोनों संभ्रांत कुल की शिक्षित महिलाएँ थीं। कमरा खूब सजा हुआ था और ये दोनों सुंदरियाँ एक तख्त पर मसनद के सहारे अस्त व्यस्त पड़ी अपनी बातों में दीन दुनिया भुलाए बैठी थी। बड़ी स्त्री अत्यंत सुंदर थी। उसकी खिली हुई आँखें और उभरे हुए होठ प्रबल लालसा के द्योतक थे। खूब गहरे और खूब काले बालों से उत्कृष्ट वासना प्रकट हो रही थी। वह खूब मजबूत मांसल और मुस्तैद औरत थी। दूसरी स्त्री अत्यंत नाजुक बदन, अविकसित कली के समान अस्फुट, पीली दुबली पतली किंतु सुंदरी थी। उसकी नासिका का मध्य भाग कुछ उभरा हुआ था और आँखें कटाक्ष युक्त थी। छिपी हुई वासना और चांचल्य उसमें फूटा पड़ता था। अभी कुछ मास में उसका विवाह होने वाला था। पति सहवास की स्मृति की एकमात्र झलक ने उसे असंयत कर दिया था। अब स्त्री के लिए पति क्या वस्तु है, पति नहीं पुरुष क्या वस्तु है, यही उसके विचार और कल्पना का विषय था। इस समय दोनों स्त्रियाँ बिल्कुल सट कर बैठी इसी विषय का चिंतन कर रही थी। छोटी स्त्री ने कहा, अरे मैं तुम्हें चाची कहूँ या बहन जी या क्या, कुछ समझ में नहीं आता, जो चाहे सो कहा कर। अब ऐसी ऐसी बातें करती हो तो चाची कैसे हुई? न सही, बहन जी सही, अच्छी बात है, अब मैं बहन जी कहा करूँगी, पर बाबू साहब को क्या कहना होगा? जीजा जी। अब तो वह तेरे जीजाजी हो गए। नहीं नहीं, ऐसा नहीं, जीजाजी बहुत बुरे हुआ करते हैं। बुरे क्या हुआ करते हैं, सब भांति की हँसी दिल लगी करते हैं। मैं उनसे हँसी दिल लगी करती क्या सजूंगी, बोलूँगी ही कैसे? क्या वह कोई बाग है? जीजाजी की मरम्मत तो सालियाँ ही किया करती हैं। ना भाई, मुझसे ऐसा न होगा, उनके सामने से मैं भाग जाऊँगी। भाग कैसे जाएगी? साली बनना क्या हँसी खेल है? इस बार होली खेलना होगा। वाह, यह भी कहीं हो सकता है। बालिका कुछ हंसकर गर्दन टेढ़ी करके बोली और दूसरी स्त्री की गोदी में सिर छिपा लिया। नहीं, कैसे हो सकता है, होली तो खेलना ही होगा। बाहर पद ध्वनि सुनकर दोनों चौंकी। बालिका ने कहा, लो जीजाजी आ रहे हैं, अब मैं जाती हूँ। वाह, जाएगी कैसे? आज उनसे बातें करनी पड़ेंगी। नहीं नहीं, मैं जाती हूँ। बालिका उठकर भागने लगी। दूसरी स्त्री ने उसे कसकर खींच लिया और कहा, जाएगी कहाँ? जीजाजी से बातें करनी होगी। कमरे में स्त्री के पास किसी और को बैठा देख राजेश्वर बाहर ही ठिठक गए।
वह दूसरे कमरे में जाने लगे। पत्नी ने पुकार कर कहा, चले आइए, यहाँ आपकी नई साली साहिबा हैं और कोई नहीं। राजेश्वर जरा झिझकते हुए भीतर गए। बालिका सिकुड़ कर गृहिणी की पीठ के पीछे छिप रही। गृहिणी ने हंसकर कहा, जीजाजी को प्रणाम भी नहीं। बालिका ने चुपके से हाथ जोड़कर प्रणाम किया। राजेश्वर ने कहा, कौन है? आप नहीं जानते, पड़ोस के प्रोफेसर साहब की कन्या किशोरी है। हम लोगों ने बहनापक जोड़ा है। अब यह आपकी साली और आप इसके जीजाजी हुए। राजेश्वर जरा मुस्कुरा दिए, फिर कहा, इन्हें कुछ खिलाया पिलाया भी है या नहीं? फल मिठाई और लो। इतना कहकर राजेश्वर कमरे से बाहर निकल गए। उन्हें एक ज़रूरी मुकदमे की मिसल देखनी थी। मुवक्किल बैठक में बैठे थे। उन्होंने बालिका को देखा भी नहीं। उनके मन में कोई भाव भी उदय नहीं हुआ। उनके जाने पर बालिका ने कहा, बहन जी, ये तो बहुत मीठा बोलते हैं। क्या रीझ गई? हटो, ऐसी बातें न करो। मेरे यहाँ रहने से बाहर चले गए। मुझे जाने क्यों नहीं दिया? वे यहाँ बैठते। तेरे सामने बैठने में क्या उन्हें डर लगता था? मेरी वजह से तो चले ही गए। चले जाने दे। जा कहाँ सकते हैं? नकेल नथी हुई है। वे एक क्षण तो मेरे बिना रह नहीं सकते। यह कहते हुए युवती के नथुने फूल गए, आँखों में मद छा गया। बालिका ने सखी की ओर देखकर कहा, सच कहना बहन, क्या वे तुम्हें इतना प्यार करते हैं? तो प्यार को क्या जाने पगली, अभी तो अल्हड़ बछुड़ी है, ससुराल का रस तूने देखा नहीं है। अच्छा सच कहो, ये तुम्हें कितना प्यार करते हैं, जितना जगत में किसी ने किसी को नहीं किया, और तुम तुम भी प्यार करती हो या नहीं? मैं क्यों करने लगी? युवती ने दो धप बालिका को लगा दी। इसके बाद कहा अच्छा कह, कैसे हैं? बहुत अच्छे हैं। तुझे पसंद आए? हटो, कैसी बातें करती हो? कह कह नहीं, घुसे मार मार कर ढेर कर दूँगी। बालिका ने स्वीकार सूचक सिर हिलाकर मुँह सखी के आंचल में छिपा लिया। युवती गर्व से फूल गई। उसने दो चार घुसे जमा कर कहा, कहीं आगे पीछे बातें न करने लगना। वाह, मैं बातें कैसे करूँगी? हाँ सुनो, उन्हें नाश्ता तो करा दो, बेचारे हारे थके कचहरी से आए हैं। गृहिणी ने तीन तस्तरियों में नाश्ता सजाकर कहा, लो, पहले उन्हें तुम ही दे आओ। बालिका ने कान पर हाथ धरकर कहा, राम राम, मर जाऊँ तब भी उनके सामने नहीं जाऊँगी। तब साली क्या खाक बनी? ऐसी साली नहीं बनती। बस इतने ही वह अच्छे लगे, पर उनके सामने कैसे जा सकती हूँ? क्या वह तुझे हलवा समझकर गड़प कर जाएँगे? नहीं, मैं नहीं जाऊँगी, तुझे ही आज भेजूँगी। बहन जी, हाथ जोड़ती हूँ। हाथ जोड़ चाहे पाँव। नहीं जीजी, नहीं, तब मैं नाराज़ हो गई। ले।
बहन जी माफ़ करो, मुझे न भेजो, बस मैं बोलती नहीं। अजी वहाँ और भी आदमी हैं, तुम क्या बहू हो, बेटी हो, पर्दा क्या है? तब तुम भी चलो, मैं आदमियों में कहाँ जाऊँ, चिक के पास खड़ी रहना। अच्छा चल। दोनों स्त्रियाँ चली। बालिका के हाथ में नाश्ते की तस्तरी और पानी का गिलास था। द्वार पर जाकर गृहिणी ने उसे धकेल दिया। बालिका आँखें बंद कर गिलास और तस्तरी टेबल पर रख सिर पर पैर रखकर भागी तो अपने घर पर ही आकर दम लिया। गृहिणी कमरे में आकर पलंग पर लोट-पोट होकर हंसने लगी, जैसे बिजली कौंधा मार गई हो। राजेश्वर भौचक्के से रह गए। वह एक क्षण भी उस ज्वलंत चांचल्य को आंख भर कर न देख सके, मानो उनके शरीर का सारा रक्त दिमाग में इकट्ठा हो गया हो और नसों में पारा भर गया हो। परंतु वह शीघ्र ही संयत हो गए। वह चुपचाप अपने कागजात देखते रहे, पर उनका कलेजा धड़क रहा था। वह रह रह कर सोच रहे थे, अजब लड़की रही है, कैसे वह एकाएक आई और भाग गई। क्या यह सब कुमुद की एक कारस्तानी नहीं थी? पर कैसी भद्दी, कैसी वाहियात बात है, ये लोग भी क्या कहेंगे। यह सोचते सोचते उन्होंने आंख उठाकर दबी नज़र से अपने मुवक्किलों को देखा और फिर उनकी दृष्टि नाश्ते की तस्तरी पर जाकर अटक गई। एक मुवक्किल ने कहा, वकील साहब आप पहले नाश्ता कर लीजिए, यह काम तो होता ही रहेगा। वकील साहब अब भी आपे से बाहर थे। उनके मन में एक द्वंद्व मच रहा था। वह अकारण ही हंस पड़े। पीछे अपनी हंसी से स्वयं चौंक भी पड़े। उन्होंने नाश्ते की एक तस्तरी की ओर हाथ बढ़ाते हुए कहा, आप लोगों के लिए भी कुछ मंगवाया जाए? जी नहीं, आपकी कृपा है। वकील साहब नाश्ता कर फिर कागज़ देखने भालने लगे, पर उनका मन काम में लगा नहीं। वह मुवक्किलों को विदा कर भीतर आए। देखा कुमुद की आंखें चुपचाप हंस रही और होठ रह रह कर फड़क रहे हैं। उन्हें देखते ही कुमुद खिलखिलाकर हंस पड़ी। राजेश्वर ने कहा, यह क्या बेवकूफ़ी की? कहिए, नाश्ते में स्वाद आया? उसे वहाँ भेजा क्यों? क्या वह अच्छी नहीं लगी? पर वहाँ भेजना सरासर बेवकूफ़ी थी, पर थी मज़ेदार। कुमुद फिर हंसती। वकील साहब कुर्सी पर बैठकर बोले, यह ठीक नहीं किया, वहाँ बहुत लोग थे, वे क्या उसके ससुर थे? हंसी की भी एक हद होती है, मर्यादा से बाहर जाना ठीक नहीं। मर्यादा के बाहर क्या हुआ? गैर लड़की को अकेला मर्दों में भेजना ठीक नहीं। पर वह तो आपकी साली साहिबा है, गैर नहीं। मुझे सालियों की ज़रूरत नहीं, आपकी ज़रूरत को कौन पूछता है? आइंदा फिर ऐसा कभी न करना। देखा जाएगा। अभी ये तुम्हारा अल्लड़पन नहीं गया। जी नहीं, मुझे वकीलों की तरह लंबा मुंह बनाकर कानूनी बहस नहीं करनी पड़ती। मैं तुमसे बहस नहीं करता। उस आफत को अब कभी घर न बुलाना, न उसकी चर्चा करना।
वह मारा, आफत आफत, मन की बात तो मुँह से निकल गई, मालूम होता है मन को भा गई। वह हँसते हँसते लौट गई। राजेश्वर झुंझलाकर घर से बाहर निकल गए। वह सीधे क्लब गए। वहाँ जीने लगा तो घूमने दूर तक निकल गए। वहाँ भी मन न लगा तो एक दोस्त के घर जाकर शतरंज खेलने लगे, पर कहीं भी उनका मन नहीं लगा। वह अन्य मनस्क से घर लौटे, चुपके से खाना खाया और अखबार ले बैठे। उनके मन में वही आफत रम रही थी। वह बिजली की तरह प्रकाश पुंज को लपेटे कमरे में घुसना और तूफ़ान की तरह निकल भागना, आंधी की भांति सब कुछ बिखेर जाना, ये ही सब बातें उनके दिमाग में हलचल मचा रही थी। वह इस बात पर हैरान थे कि कुमुद ने भोजन के समय न उसकी चर्चा की, न हँसी। उन्हें बहुत आशा थी कि उसकी बात सुनेंगे। वह अखबार लिए आराम कुर्सी पर देर तक पड़े पड़े ऊँघने लगे। जबकि लगते ही देखा वही आफत उसी भांति झपट कर उसके सामने आ खड़ी हुई। वह हड़बड़ा कर उठ बैठे, मानो उसे पकड़ लेंगे। पर खड़े होकर आँख खोलकर देखा कुमुद दूध का गिलास लिए खड़ी थी। वह खूब गंभीर बनी खड़ी थी। उसे सामने देख राजेश्वर अपनी बेवकूफ़ी पर झेप गए। वह चुपचाप कुर्सी पर बैठ गए। फिर बेवकूफ़ की भांति हंसकर बोले, मुझे नींद आ गई। जी हाँ, उसी में कुछ सपना देखकर शायद हड़बड़ा कर उठ पड़े, पर सामने कोई और ही खड़ा मिला। लीजिए दूध पी लीजिए और फिर आराम से रात भर सपने देखिए। कुमुद ने अब भी अपनी गंभीरता भंग न की। राजेश्वर सोच ही न सके क्या जवाब दे। वह चुपचाप दूध पीने लगे। कुमुद उन्हें एक पान देकर चली गई तो राजेश्वर ने उसका हाथ पकड़कर कहा, भागती कहाँ हूँ? अपनी उस नई सखी का कुछ हाल सुनाओ। जी, उसकी बात न कीजिए। नहीं नहीं, बताओ तो तुमने क्या समझकर उसे वहाँ भेजा था? जी नहीं श्रीमान जी, उसकी बात करने का मुझे हुक्म नहीं है। राजेश्वर ने कुमुद को खींचकर कुर्सी पर गिरा दिया और दोनों हाथों से गला दबाकर कहा, बोलो नहीं तो गला घोट दूँगा। घोट दीजिए श्रीमान जी, पर एक सांस ले लेने दीजिए। अच्छा लो एक सांस। कुमुद झटका देकर उठी और राजेश्वर को गिराती तथा कुर्सी में अटके अपनी साड़ी फाड़ती और हंसती हुई वहाँ से भाग गई। राजेश्वर बकझक करते ही रह गए। वकील साहब की उम्र चालीस को पार कर गई थी। वह बहुत गंभीर और उदासीन प्रकृति के आदमी थे। अपने मुवक्किलों में रूखे और खरे तथा अदालत में तीखे आदमी प्रसिद्ध थे। बहुत कम उन्हें हँसी दिल लगी करते देखा गया था। उनके यार दोस्त भी कम थे। रसिकता नाम की कोई वस्तु उनमें थी ही नहीं, परंतु किशोरी जैसे उनकी आँखों में तृप्त सलाई की भांति घुस गई हो।
उनका मन न कचहरी में लगता था, न मुवक्किलों में। वह कुमुद से उसकी चर्चा करते भय खाते थे, पर घर में आते ही चारों ओर आँखें फाड़ फाड़ कर देखते कि क्या किशोरी कहीं दीवार के कोने में छिपी तो नहीं है। वह बड़ी सावधानी से घर में घुसते। वहाँ कुमुद किशोरी की कुछ चर्चा करती है या नहीं, इस बात की वह बराबर टोह रखते। कुमुद उनकी सदैव ही प्रतीक्षा करती मिलती। वह मानो मन ही मन पति की इस भावना को समझ गई थी, इसलिए उन्हें देखते ही उसकी सदा की हंसती हुई आँखें और भी उत्फुल्ल हो जाती थी। दोपहर का समय था, कचहरी की छुट्टी थी। वकील साहब भोजन कर चुपचाप पलंग पर पड़े पान कचर रहे थे। कुमुद नीचे कालीन पर बैठी छालियाँ काट रही थी। पति पत्नी दोनों के मन में एक ही बात थी, परंतु दोनों ही वह बात कह नहीं सकते थे। कुमुद यह कठिनाई देख मुस्कुरा रही थी। वकील साहब झेप कर छिपी नजरों से कुमुद को देख रहे थे। उन्होंने साहस करके कहा, हंस क्यों रही हो? रो क्या? कुछ सोच रही हो? भला क्या बात तुम्हारे मन में है? तुम ही बताओ, तुम तो अंतर्यामी हो। हूँ तो, पर बताऊँगा नहीं। जाने दो। कुमुद फिर छालियाँ काटने में जुट गई। इस बार उसकी हँसी रुक न सकी। वह मुँह फेर कर हंसने लगी। तुम मुझे बेवकूफ़ समझती हो क्यों? बेशक इसमें आपको कुछ आपत्ति है। मैं बेवकूफ़ क्यों हूँ? यूँ कि बिना बात राड बढ़ाते हो, सो नहीं जाते। तब मैं सोता हूँ, कहकर राजेश्वर करवट बदल कर सो गए। कुमुद ने और बातें नहीं की। वह वहीं बैठी सरोता चलाती तथा धीरे धीरे कुछ गुनगुनाती रही। कुमुद से कुछ सुनने की आशा करते करते राजेश्वर सो गए। आँख खुलने पर उन्होंने सुना कुछ लोग उनके पलंग के पास बैठकर धीरे धीरे बातें कर रहे हैं। क्षण भर बाद उन्होंने देखा कुमुद और किशोरी हैं। राजेश्वर को जागता देख वह सिकुड़कर उठ भागने की तैयारी करने लगी। कुमुद ने एक बार पति की ओर वक्र दृष्टि से देखा, जरा मुस्कुराई और किशोरी का हाथ पकड़कर गिरा दिया। राजेश्वर ने रसिक की भांति कहा, यह हाथापाई क्या हो रही है? क्यों आपको जामीन किसने बनाया? मेरा घर है, मैं जो चाहूँगी करूँगी। कभी नहीं, अपना घर होने से ही क्या हुआ, किसी पर अत्याचार न कर पाओगी। यह अंग्रेजी राज्य है, समझी? समझी। और आप हैं एक नामी गिरामी वकील, परंतु यहाँ कच्चे मुवक्किल नहीं। वकालत रहने दीजिए, धेला भी नहीं मिलेगा। राजेश्वर उठकर हँसते हुए बैठ गए। किशोरी ने लजाते हुए हाथ जोड़कर प्रणाम किया। राजेश्वर ने उसे आँख भर कर देखना चाहा, पर न देख सके। वह दूसरी ओर मुंह करके हंसने लगे। कुमुद ने कहा, अब आप खिसकिए, वहाँ मुवक्किल लोग बैठे हैं, मुंशी कई बार आ चुका है। किशोरी ने धीरे से कहा, जीजी उन्हें घर से क्यों भगाती हो?
कुमुद ने कहा, यह वकीलों की वकालत होने लगी है। राजेश्वर ने अब एक बार किशोरी को भली भांति देखा। वह लजाकर सिकुड़ गई। राजेश्वर ने बातचीत का बहुत कुछ आयोजन किया, पर उन्हें कहने योग्य कोई बात ही न सूझ पड़ी। वह उठकर चलने लगे। कुमुद ने इसी बीच उठते उठते कहा, आपके लिए नाश्ता लाती हूँ। कुमुद उठ गई। किशोरी ने उठकर कुमुद के साथ जाना चाहा, पर वह उठ भी न सकी और बैठना भी उसके लिए भार हो गया। फिर भी वह चुपचाप धरती पर बैठी रही। बहुत चेष्टा करने पर भी राजेश्वर उससे एक शब्द भी न कह सके, उसकी ओर देख न सके। कुमुद दो तस्तरियों में नाश्ता सजा लाई। एक तस्तरी पति के आगे रखकर दूसरी किशोरी के आगे रखती और मुस्कुराकर उसे खाने का अनुरोध करने लगी। किशोरी वहाँ से भागने की कोशिश में थी, पर यही सबसे कठिन था। वह कुमुद से और भी अधिक सट कर बैठ गई। कुमुद ने बलपूर्वक उसके मुँह में इमरती ठूस दी। उसने आंचल में मुँह छिपा लिया। ये सभी दृश्य राजेश्वर के लिए असाधारण प्रभावशाली थे। किशोरी घबराकर वहाँ से उठकर जाने लगी। कुमुद ने बहुत रोका, पर वह चली गई। राजेश्वर मन के उद्वेग को न रोक कर बोले, उसे नाराज क्यों कर दिया? आपको क्या ज़्यादा बुरा लगा? उसे मनाना चाहिए। तब मना लाइए, मैं उससे क्या बोलूँगा? तुम उसे बुला लो। कुमुद ने बाहर आकर देखा, वह खड़ी हुई मिश्रानी से बातें कर रही है। कुमुद ने भीतर पति की ओर ताक कर कहा, अब आप बाहर तशरीफ ले जाइए, तब वह आएगी। राजेश्वर चले गए। कुमुद ने किशोरी से कहा, आ किशोरी, वह चले गए, अब क्यों भागती है? किशोरी ने गर्दन टेढ़ी करके जरा हंसकर कहा, उन्हें क्यों भगा दिया? तब बुलाऊं फिर? किशोरी हँसते हँसते कुमुद से लिपट गई। उसने कहा, जीजी, यह तो बहुत अच्छे हैं। पति की इतनी मधुर आलोचना सुनकर कुमुद आनंद विभोर हो गई। उसने किशोरी के तड़ातड़ चुंबन पर चुंबन ले डाले। उस दिन कोई पर्व था। कुमुद बहुत जल्दी उठकर यमुना स्नान को चली गई। महराजिन उसके साथ गई थी। घर में नौकर छोकरा झाड़ू लगा रहा था। राजेश्वर मीठी नींद में पड़े थे। कुमुद ने उन्हें जगाया भी न था, बताया भी न था। वह बहुधा ऐसा ही करती थी। आँख खुलने पर राजेश्वर ने देखा कि बिस्तर पर कुमुद नहीं है। उन्होंने छोकरे को पुकार कर पूछा तो मालूम हुआ वह महराजिन को साथ लेकर यमुना स्नान को गई है। गाड़ी ले गई है या नहीं? इसका अनुकूल उत्तर पाकर वह फिर आँख मूंद कर पड़े रहे। छोकरा बाहर दफ्तर में झाड़ू लगा रहा था। राजेश्वर चुपचाप पड़े थे। प्रातःकाल का मधुमेह समीर बह रहा था। उन्हें ऐसा प्रतीत हुआ कि घर में कोई घुसा है। उसके घुसने से घर में सौरभ का प्रसार हुआ है। उन्होंने समझा कुमुद स्नान करके हाथ में बहुत से फूल और चंदन लेकर वापस आई है। उसके सामने अभी तक पड़े सोते रहने का स्वांग करके अहदीपन का खिताब या एक आध जली कटी सुननी चाहिए। कुछ देर चुप पड़े रहने पर भी उन्हें कुछ खटका नहीं प्रतीत हुआ। उन्होंने मुँह उठाकर देखा, द्वार के पास किवाड़ से सटी हुई किशोरी खड़ी है। उसे भ्रम था कि कुमुद सो रही है। वह चुपचाप उसे जगाने की ताक में थी, पर निर्णय नहीं होता था। अब एकाएक राजेश्वर को सामने देखकर वह घबरा गई, पर वह भागी नहीं। उसने अपने को संभाला और मुस्कुराकर राजेश्वर को प्रणाम किया। आज इस समय इस शून्य घर में किशोरी को इस अवस्था में देखकर राजेश्वर के शरीर में प्रसुप्त वासना का एक बारगी उदय हो ही गया। क्षण भर वह श्वास भी न ले सके, कुछ देर वह उसे देख न सके, न एक शब्द कह सके। किशोरी यह देख वहाँ से खिसक चली। राजेश्वर ने कठिनाई से कहा, जाती कहाँ हूँ किशोरी? कैसे आई थी? मैं बहन जी को बुलाने आई थी। जमुना जाना था, रात उन्होंने कहला भेजा था। कहाँ है? राजेश्वर ने झूठ बोल दिया, ठहरो, वह अभी आती हैं। झूठ कहकर वह मानो थर थर कांपने लगे। उनका कंठ सूख गया, उन्हें मानो ज्वर का वेग हो गया। उन्होंने सूखे कंठ से कहा, बैठो किशोरी। किशोरी खड़ी ही रही। वह कुछ भी निर्णय न कर सकी, न वह जा ही सकी। इस बीच में राजेश्वर साहस करके उठकर उसके पास आए। उसने समझा वह बाहर जा रहे हैं। वह द्वार से हटकर कमरे में एक और हो गई। हठात राजेश्वर ने उसका हाथ पकड़कर कहा, किशोरी, क्या तुम मुझसे डरती हो? किशोरी के शरीर में रक्त की गति रुक गई। वह पीपल के पत्ते की भांति कांपने लगी। वह सिकुड़कर वहाँ से चलने लगी। राजेश्वर ने उसका हाथ पकड़कर कहा, किशोरी, मैं तुम्हें प्यार करता हूँ, किसी से कहना नहीं, कुमुद से भी नहीं। किशोरी ने थोड़ा बल किया, पर जब वह हाथ न छुड़ा सकी तो उसने आर्तनाद करके कहा, छोड़िए, मैं जाती हूँ। किशोरी, जाओ नहीं, मैं तुम्हें देखने को सदैव पागल रहता हूँ। किशोरी की आँखों में आँसू भर आए। उसने रोते रोते कहा, छोड़िए, छोड़िए नहीं, छोड़िए। राजेश्वर धीरे धीरे पाश्विक वासना से ओतप्रोत हो रहे थे। उन्होंने और भी कसकर उसका हाथ पकड़ लिया और सूखे गले तथा भर्राई आवाज में कहा, किशोरी, मेरा प्राण निकल जाएगा, मैं तुम्हें प्राण से अधिक चाहता हूँ। उन्होंने उसे खींचकर अपने निकट कर लिया। किशोरी भयभीत होकर एक बारगी ही चिल्ला उठी। यह देखकर राजेश्वर ने अपने बलिष्ठ हाथों से उसका मुंह बड़े जोर से दबाकर उसे धरती पर पटक दिया। अकस्मात ऐसा पाश्विक आक्रमण किशोरी न सह सकी। वह सकते की हालत में करुण दृष्टि से राजेश्वर को देखने लगी। उसके मुंह से शब्द भी न निकले। धीरे धीरे वह बेहोश होने लगी। राजेश्वर ने उसे अपने हाथों ऊपर उठा लिया। उसका खुला मुख, अधखुली आंखें और शिथिल शरीर एवं विमुक्त अलकावलियां, प्रभात की उन्मुक्त वायु का झोंका, सभी ने राजेश्वर की पशु वासना को अंधा बना दिया।
वह घोर अपवित्र भावना से उस महापवित्र कुमारी का मुख चुंबन करने को नीचे झुका। एक तीव्र झंकार से चौकन्ने होकर उन्होंने पीछे देखा। कुमुद द्वार पर भौचक खड़ी है। उसके हाथ से फूल, चंदन और जल की झारी से भरा थाल छूटकर फर्श पर झन से गिर गया है। क्षण भर में ही वह सब कुछ समझ गई। वह अग्निमय नेत्रों से पति को देखती हुई भीतर चली आई। राजेश्वर से उसने एक शब्द भी न कहा। वह चुपचाप किशोरी को उसी अवस्था में छोड़कर बाहर चले गए। कुमुद ने किशोरी को झटपट उठाकर पलंग पर सुलाया, परंतु इससे प्रथम ही वह होश में आ गई। वह कुमुद को देखते ही जिज्जी जिज्जी कहकर उसके गले से लिपट कर रोने लगी। कुमुद भी खूब रोई। किशोरी ने अंत में कहा, जिज्जी, क्या वह ऐसे हैं? किशोरी, मुझे इसका स्वप्न में भी संदेह न था। मैं पृथ्वी में सबसे अधिक गर्व अपने पति पर करती थी और उन्हें अपने प्रेम के कवच से रक्षित समझती थी। आज मैंने उन्हें पहचाना। किशोरी, मैं बड़ी ही अभागिन और अधम नारी हूँ। नहीं जीजी, ऐसा न कहो। तुम्हारा इसमें क्या दोष है? सब मेरा ही दोष है। मैंने ही तुझे उनके सामने भेजा, हँसी की और उनमें साहस उत्पन्न किया, पर मुझे क्या मालूम था कि विनोद को भी पापी व्यक्ति पाप के रूप में काम में लाता है। किशोरी कुछ न कहकर उठ खड़ी हुई। कुमुद ने कहा, क्या जाती हो? अभी न जाने पाओगी। क्यों? क्या तुम मुझसे भी घृणा करती हो? नहीं जीजी। किशोरी की आंखों में आंसू भर आए। वैसा ही समझती हो, वैसा ही। तब अभी ठहरो, मैं तुम्हें साथ चलकर पहुंचा दूंगी। अभी चलो जीजी, जरा ठहर, एक और वचन लूंगी। क्या यह बात कभी किसी से न कहेगी? कभी भी न कहूंगी, किशोरी ने उदास स्वर में कहा। और यहाँ बराबर उसी भांति आती रहेगी। किशोरी ने कातर दृष्टि से कुमुद को देखकर कहा, न, यह न होगा जीजी, तब मैं जहर खाकर प्राण त्याग दूंगी। ना जीजी, यह क्या कहती हो? तुझे नित्य इसी भांति आना पड़ेगा, परंतु मेरे दम में दम है, वहां तक कोई तुझे छू भी न सकेगा, आंख उठाकर भी न देख सकेगा। मैं जाऊंगी जीजी, जरूर आऊंगी। किशोरी जोर से रोकर कुमुद से लिपट गई। कुमुद रोई नहीं। वह कुछ देर चुपचाप उसे छाती से लगाए खड़ी रही। उसके बाद उसने उसे कुर्सी पर बैठाकर कहा, अब यही नहा ले, फिर भोजन कर घर चलेंगे। मैं माताजी को कहलाई देती हूँ। कुमुद ने यही किया। वकील साहब बिना भोजन किए ही कचहरी में भाग गए। कुमुद ने भी कुछ भोजन नहीं किया। किशोरी ने नाम मात्र को खाया। इसके बाद कुमुद किशोरी के घर जाकर उसे छोड़ आई। उस दिन संध्या तक वह वहीं रही। चलती बार एकांत पाकर उसने किशोरी के पैर छूकर कहा, किशोरी, मेरी इज्जत तेरे हाथ है। तूने वचन दिया है, पूरा करना।
किशोरी ने कुमुद की गोद में मुँह छिपाकर कहा, यह क्या कहती हो जीजी? प्राण जाए पर वह बात मुँह से न निकलेगी। कुमुद ने व्याकुल दृष्टि से उसे ताकते हुए कहा, उनसे साक्षात होने पर तुझे उसी भांति बोलना और व्यवहार करना पड़ेगा जिस भांति अब तक करती रही है। किशोरी ने आँखों में आँसू भरकर कहा, मैं करूँगी जीजी। कुमुद उसे छाती से लगा और प्यार करके घर चली गई। रात को राजेश्वर साहस करके घर में आए। कुमुद फर्श पर बैठी कुछ फटा वस्त्र सी रही थी। वह सामने कुर्सी पर बैठकर अकारण ही हंसने लगे। कुछ ठहर कर कुमुद ने कहा, भोजन हुआ या नहीं? मैं जरा किशोरी के घर गई थी, भोजन कर लिया। वह फिर हंसने लगे। कुमुद अपना वस्त्र सीती रही। उसने सीते सीते ही कहा, आप सुबह खाना बिना खाए ही क्यों चले गए थे? भूख ही नहीं थी। फिर तुम्हारे तीखे नैनों का भी भय था। वह फिर ही ही करके हंसने लगे। कुमुद ने वस्त्र और सुई एक तरफ़ रख दी। वह एक कुर्सी पर पति के सामने बैठ गई। उसने कहा, आज बहुत हँसी आ रही है, इसका कारण क्या है? कुछ भी जवाब न देकर राजेश्वर ज़ोर ज़ोर से हंसने लगे। इसके बाद वह कचहरी, मुवक्किल आदि की बहुत सी फालतू बातें बक गए। कुमुद ने सहज गंभीर स्वर में कहा, सुबह की घटना का क्या कारण था? राजेश्वर सहम गए, परंतु वह फिर ही ही करके हंस दिए। उन्होंने कहा, उसी ने छेड़छाड़ की थी। उसने क्या किया था? छेड़छाड़। अच्छा, फिर आपने क्या किया? मैंने भी वही किया। वह फिर ही ही करके हंसने लगे। अर्थात अर्थात वह फिर हंसने लगे। कुमुद ने कहा, आपने भी छेड़छाड़ की? की तो क्यों? कुमुद के प्रश्न का लहजा देखकर वकील साहब जरा सिट पिटाए, पर फिर उन्होंने हंसकर कहा, मेरा क्या कसूर है? वह क्यों आई थी मेरे पास? क्या आप समझते हैं कि वह इसलिए आई थी? इसलिए आई होगी। राजेश्वर पत्नी की आँखों में दृष्टि न मिला सके। वह इधर उधर देखने लगे, चाह कर भी वह हंस न सके। कुमुद ने अपने वस्त्र से पिस्तौल निकालकर धीरे से उसका घोड़ा दबाया। यह देख राजेश्वर का रोम रोम कांप गया। वह कुर्सी से उछलकर खड़े हुए। उन्होंने चीख कर कहा, यह क्या? क्या तुम मुझे गोली मारोगी? अभी नहीं, मैं यह देख तो लूँ कसूर किसका था। जिसका कसूर होगा उसे ही गोली मारी जाएगी। हाँ श्रीमान जी कहिए, वह क्या इसलिए आई थी? मैं कैसे कह सकता हूँ? तब आपने यह कहा कैसे? राजेश्वर कुछ भी जवाब न दे सके। वह इधर उधर ताकने लगे। कुमुद ने खड़े होकर कहा, बैठ जाइए श्रीमान, आप ठीक ठीक बताइए कि वह क्यों आई थी। यह मैं नहीं जानता।
आप अवश्य जानते हैं, मैं नहीं जानता, उन्होंने क्रोध के स्वर में कहा। आप क्या इस समय क्रोध भी करने की हैसियत रखते हैं? कहिए, वह क्यों आई थी? सत्य कहिए, आप मेरे पति हैं, मैंने आपको देवता समझा है। वह तुम्हें यमुना ले जाने के लिए आई थी, तब आपने उसे छेड़ा। राजेश्वर ने नीची गर्दन किए धीमे स्वर में कहा, हाँ। उसने क्या किया? मिन्नतें की, फिर भय से बेहोश हो गई। आपने यह कुकर्म क्यों किया स्वामी? राजेश्वर चुपचाप कुमुद के मुख को ताकते रहे, वह बोल न सके। कुमुद ने कहा, मेरा जीवन, गृहस्थ धर्म, पुण्य सभी अकारथ हुआ। जिसे मैंने देवता समझकर पूजा, वह अब इतने दिन बाद पशु प्रमाणित हुआ। राजेश्वर चुप बैठे रहे। कहिए स्वामीन, मेरे पूज्य देवता, क्या मैंने नित्य आपके पैरों की धूल मस्तक तक नहीं लगाई? राजेश्वर चुप रहे। क्या मैंने सदा आपकी परछाई को अपने समस्त प्राण और शरीर से अधिक पवित्र नहीं समझा? राजेश्वर फिर भी नहीं बोले। कुमुद ने फिर कहा, क्या मैंने अनगिनत व्रत उपवास करके आपके जीवन, आपके प्राण, आपके व्यक्तित्व की रक्षा के लिए देवताओं से याचना नहीं की? क्या इस पृथ्वी पर आपके समान पवित्र, महान सद्गुण युक्त पुरुष मेरी दृष्टि में दूसरा है? राजेश्वर की आंखों में आंसू आकर बहने लगे। उनके होठ हिले पर वह कुछ न कह सके। कुमुद के स्वर में दृढ़ता थी। उसने कहा, श्रीमान जी, क्या आपके घर आने पर किसी भले घर की बेटी की इज्जत की रक्षा भी संभव नहीं हो सकती? आपकी धर्म पत्नी से मिलने क्या किसी की बहू बेटी का यहाँ आना इतना भयानक है? आप वकील हैं, प्रतिष्ठित हैं, विद्वान हैं, लोग आपको सलाम करते हैं, आपको हुजूर कहकर पुकारते हैं, आपको बड़ा समझते हैं, आप एक जिम्मेदार सदगृहस्थ हैं, पर क्या इन सब उत्तरदायित्व की बातों को आप पहचानते हैं? क्या कुमारी कन्याओं की माताएं आपकी पत्नी की पवित्रता पर विश्वास करके अपनी पुत्रियों को भेज देती हैं तो यह उनकी भारी भूल नहीं? क्या आपका यह घर अति अपवित्र और सामाजिक जीवन का दुर्घट स्थान नहीं? राजेश्वर ने आवेश में आकर कहा, कुमुद, तुम मुझे गोली मार दो अथवा पिस्तौल मुझे दो, मैं स्वयं इन पतित प्राणों का अपहरण करूंगा। मुझे अब लज्जित न करो। कुमुद ने अति गंभीर वाणी में कहा, स्वामी, क्या कभी और कहीं भी आपने ऐसा पाप किया था? नहीं कुमुद, मन वचन कर्म से कभी नहीं। कुमुद, क्या तुम विश्वास न करोगी? मैं विश्वास के योग्य नहीं रहा।
वह कुर्सी को छोड़कर धरती पर बैठ गए और दोनों हाथों से मुँह ढककर रोने लगे। कुमुद ने पिस्तौल स्वामी के आगे रखकर कहा, इसमें अपराध मेरा है, आप मुझे गोली मार दीजिए, मैं स्वयं आत्मघात न कर सकूँगी। तुम्हारा क्या अपराध है कुमुद? मैंने ही इस पाप का बीज बोया, मर्यादा के विपरीत उस कन्या को हास्य में तुमसे परिचित कराया, तुम्हारा और उसका भी साहस बढ़ाया, परंतु मुझे यह स्वप्न में भी कल्पना न थी कि पुरुष इतने पतित होते हैं। स्वामी, स्त्री एक ऐसी कोमल लता है जो पुरुष रूपी दृढ़ वृक्ष के सहारे लिपटी रहती है। पुरुष स्त्री के लिए आदर्श वस्तु है। स्त्रियाँ हर बात में पुरुष को श्रेष्ठ और आदर्श मानती हैं, पर पुरुष यदि आदर्श से इतने गिर जाएँ तो फिर जीवन के एकांत क्षण भी विनोद और सरस जीवन से रहित हो जाएँ। तुम सच कहती हो कुमुद, परंतु इसी युक्ति के आधार पर मैं कहता हूँ कि तुम अपराधनी नहीं। यदि तुमने अपने दाम्पत्य परिधि के विनोद में उस बालिका को सम्मिलित किया तो इसमें तुम्हारा दोष न था। तुम मेरी पत्नी हो, यह मुझे समझना चाहिए था। वह तुम्हारी सखी है, उसकी मर्यादा का पालन तो मुझे करना था। कुमुद, मैं समझ गया, पतित मैं हूँ, पाप तो मैंने किया है, परंतु वह तुम्हें पापिन समझेगी। वह यही समझेगी कि यह चरित्रहीन स्त्री पराई बहु बेटियों को सहेली बनाकर अपने पति से संश्लिष्ट कराती हैं। हाय, मैं यह कैसे सुन सह सकूँगा कुमुद? वही तो स्वामी उत्तम है, तुम मेरा प्राण हरण करके स्वयं भी आत्मघात कर लो। पिस्तौल में तीन गोलियाँ हैं। कुछ देर राजेश्वर स्तब्ध बैठे रहे। इसके बाद उन्होंने कहा, नहीं कुमुद, यह ठीक दंड न होगा, हमें प्राणनाश न करना चाहिए। क्या तुम विश्वास करती हो कि मेरी प्रवृत्ति बदल गई है? तुम्हारी सखी के प्रति मेरे भाव अब क्या हैं, यह भी जानती हो? हाँ, और सदैव आजन्म संसार भर की स्त्रियों के प्रति मेरे क्या भाव रहेंगे, यह भी समझ गई समझ गई। प्रिय, इस पाप का हम दोनों ही को प्रायश्चित करना होगा। कौन प्रायश्चित? अब सो रहो, सुबह कहूँगा। अच्छी बात है, एक अनुष्ठान जोड़ देना होगा। वह क्या? तीन वर्ष तक हम दोनों पृथक कमरे में शयन करेंगे। अच्छी बात है, कभी स्पर्श न करेंगे। अच्छा, यह बात कभी किसी पर किसी भांति प्रकट न की जाएगी। यदि प्रकट हो गई तो उसी दिन से शुरू करके फिर तीन वर्ष गिने जाएँगे। अच्छा कुमुद, यही होगा। हम लोग भूमि पर सोएँगे, एक तक तो भोजन करेंगे। मंजूर है। तब स्वामी, आज से मेरे इस अप्रिय व्यवहार पर दया कीजिए। जाइए, बाहर आपके शयन की उचित व्यवस्था हो जाएगी। राजेश्वर चुपचाप चले गए। होली का दिन था। कुमुद रसोई बना रही थी।
एक थाल को आंचल से छिपाए किशोरी वहां पहुंच गई। वह बहुमूल्य गुलाबी साड़ी पहने थी। कुमुद के सामने वह खड़ी खड़ी हंसने लगी। कुमुद ने उसे भोजन का निमंत्रण दिया था। इतनी जल्द उसे आया देखकर उसने कहा, इतनी भूखी हो, अभी से आ गई, अभी तो कुछ बना भी नहीं। मैं बना लूँगी, परंतु पहले इधर आओ। उसने थाल की ओर इशारा किया। यह क्या है री? उसने थाल पर से आंचल हटाया। उसमें रोली, गुलाल रंग और मिठाई थी। उसने लज्जा से लाल चेहरे को ऊपर उठाकर कहा, मैं जीजाजी से होली खेलने आई हूँ। पागल हुई है क्या? जो समझो, उन्हें बुला दो ना। इसकी ज़रूरत नहीं है, तू बैठ, मैं स्वयं बुला लाती हूँ। नहीं, वह नहीं हो सकता, कुमुद ने अत्यंत रूखे स्वर में कहा। किशोरी की आंखों से टप टप आंसू गिरने लगे। वह उसी भांति थाल लिए खड़ी रही। उसकी आंखों में आंसू देख कुमुद रसोई छोड़ उठकर उसके पास आई। इसके आंसू पोंछकर कहा, अरे रोती क्यों है रे पगली, मैं होली खेल कर जाऊंगी। उस दिन तुमने क्या कहा था जानती हो? कुमुद ने क्षण भर किशोरी की ओर देखा। उसकी आंखें भर आई। वह बिना उससे कुछ कहे राजेश्वर को बुला लाई। भीतर आकर राजेश्वर ने देखा किशोरी चुपचाप थाल गोद में लिए बैठी है। उसको शोभा ओस से भीगे गुलाब के समान थी। उन्होंने मुस्कुराकर कहा, मामला क्या है? बेवक्त की तलबी क्यों? आपकी साली साहिबा होली खेलने आई है। जूता उतार कर भीतर आइए। राजेश्वर भीतर आकर चौकी पर बैठ गए। किशोरी ने सामने बैठ थाल चौकी पर रख उनके माथे पर गुलाल लगा रोली का टीका किया, फूलों की माला पहनाई और आंचल गले में लपेट झुककर राजेश्वर के पैर छुए। फिर मुस्कुराकर धीमे स्वर में कहा, इसमें से कुछ मिठाई खाइए। राजेश्वर ने बलपूर्वक आंसू रोककर मिठाई का एक टुकड़ा खाया। इसके बाद सौ रुपए का नोट किशोरी की गोद में डाल थाल से अंजलि भर फूल उठा किशोरी पर बरसा दिए। वह चले गए। उनके होठों पर हास्य और आंखों में आंसू भरे थे।